Jai hind everyone, आपका राष्ट्र सेवा यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज मैं फिर आई हूँ आपके साथ एक और टॉपिक लेके हमारी ज्योग्राफी सीरीज में। आज का जो हमारा टॉपिक है that is about the clouds. जो हम अपने आसपास बादल देखते हैं वो किस किस टाइप के होते हैं, ये हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी हम प्रीलिम्स के लिए बैठते हैं तो आपको क्लाउड्स की टाइप्स के ऊपर या उनकी शेप्स के ऊपर काफी सारे कभी-कभी आपको क्वेश्चंस देखने के लिए जरूर मिलते हैं। तो आप ऐसे और सेशंस के लिए फॉलो कीजिए हमारा चैनल राष्ट्र सेवा, और इनकी जो आपकी पीडीएफ्स होंगी ज्वाइन कीजिए हमारा Telegram चैनल राष्ट्र सेवा, उसमें आपको सारी की सारी पीडीएफ्स अवेलेबल होंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेक्चर। देखिए, हम कभी भी आसमान में देखते हैं तो हमें कभी किसी प्रकार के बादल मिलते हैं। जब हमारी बारिश होती है तो हमें अलग तरह के बादल दिखते हैं। धूप, हमने बहुत बार अलग-अलग तरह के बादलों को देखा है। बचपन में हमने एक चीज पढ़ी थी, जब हम छोटे थे हम पढ़ते थे वाटर साइकिल, ठीक है। तो वाटर साइकिल में बेसिकली हमारा जो कंसेप्ट क्या था कि जी पानी है और पानी एवेपोरेट होता है, जैसे हमारी सन की हीट आती है पानी जैसे एवेपोरेट होगा, ऊपर जाके हमारा कंडेंस होगा और कंडेंस के बाद बनेंगे हमारे बादल। लेकिन उन बादल की बहुत अलग-अलग शेप्स होती हैं जो आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो पहले, सबसे पहले अगर आपको पूछा जाए कि व्हाट इज अ क्लाउड, बादल होते क्या हैं, तो a cloud is an accumulation और grouping of tiny water droplets and ice crystals. Ice crystals क्यों बोला गया है ये मैं आपको आगे बताऊंगी। जो हमने आज तक पढ़ा है, जितना आज तक आप जानते हैं, वो है हमारा कि जी पानी एवेपोरेट होता है, जो वाटर वेपर्स है वो जब एक जगह सारे इकट्ठे मिल जाते हैं तो क्या बनता है हमारा कंडेंस्ड क्लाउड, ठीक है। देन इसको हम जो क्लाउड्स को डिवाइड करते हैं हम दो तरह डिवाइड करते हैं। एक है ऑल्टीट्यूड, मतलब हाइट के बेसिस पे कि कौन सी हाइट पे हमें कौन सा क्लाउड मिलता है, और उनकी अपीयरेंस कि उनकी कौन सी शेप है, उस शेप के बेसिस पे हमने क्लाउड्स को अलग-अलग नाम दिए हैं। अब देखिए, कभी भी हमने पढ़ा होगा या आप जितना अभी तक जानते होंगे तो क्लाउड्स के साथ हमें बहुत अलग-अलग टर्म्स मिलते हैं, लेकिन अगर आपको ये पांच टर्म्स प्रॉपर याद होंगी जो हमारी टर्मिनोलॉजी है बेसिकली क्लाउड्स के लिए, आप कभी भी किसी भी क्लाउड के नाम को या उसकी हाइट को या उसके शेप को जानने में कभी भी गलती नहीं करेंगे। डन। इसीलिए सबसे पहली स्लाइड हमने इसीलिए ये डाली है ताकि जैसे जैसे हम आगे बढ़े डिटेल्स पढ़े तो आप सिर्फ नाम समझ देख के बता सके कि हाँ जी इस पर्टिकुलर क्लाउड का मतलब ये है। तो जब भी अगर आपको किसी भी क्लाउड नेम में अगर आपको बोला जाएगा सिरस, उसका मतलब है हाई क्लाउड। डन। कभी लिखा होगा ऑल्टो, इसका मतलब है मिड। सो ये दो चीजें हैं जो हमारे ऑल्टीट्यूड के बेसिस बताते हैं। मींस लो क्लाउड के लिए हमारे पास एज सच कोई भी टर्म नहीं है, बट जब बात आती है हाई और मिड की तो हाई के लिए ध्यान रखिएगा सिरस। सिरस को हम ऐसे भी याद रखते हैं कि सिर के ऊपर हाइट, ठीक है। तो आपको किसी और तरीके से याद है तो वैसे याद कीजिए। मिड मीन्स ऑल्टो, ठीक है, एंड लो के लिए कोई नाम नहीं है। उसके बाद आते हैं हमारी अगली तीन terms strato, nimbo and cumulo. Strato का मतलब है कोई लेयर की फॉर्म में या हमारी शीट्स के फॉर्म में, इस, इस टाइप में कुछ भी हो सकता है, ठीक है। लेयर्स हो सकती हैं, पर्टिकुलर शीट फॉर्म में हो सकता है। निम्बो का मतलब है जहां पे भी निम्बो आएगा, निम्बस आएगा, इसका मतलब वो जो पर्टिकुलर क्लाउड्स हैं वो हमारे रेन बियरिंग क्लाउड्स है। मींस जहां पे हमारा निम्बस आ गया उसका मतलब वो पर्टिकुलर क्लाउड बारिश जरूर करेगा। उसके बाद आता है क्यूमुलो। क्यूमुलो मतलब आप सबने रुई देखी होगी, जो हमारी रुई होती है उस शेप में, ठीक है, या फिर जो उनका जो बॉटम होता है फ्लैट और ऊपर से कुछ इस टाइप के होते हैं। सो बेसिकली जब भी आप क्यूमुलो सुनो तो आप एक कॉटन का जो पफ होता है उसको आप ध्यान रखिए, ठीक है। तो हमने क्या देखा, सिरस मीन्स हाई, सिर के ऊपर, ऑल्टो मीन्स मिड, स्ट्रेटो, जब स्ट्रेट स्ट्रेटो आएगा, हमने स्ट्रेटोस्फेयर भी पढ़ा था तो लेयर्स की बात की होगी, ठीक है। निम्बो मीन्स रेन और क्यूमुलो मीन्स हीप। अगर आपको ये पांच टर्म्स क्लियर होगी तो इसके आगे आप जो भी क्लाउड्स पढ़ेंगे तो आप सिर्फ नाम देख के बता सकते हैं कि इस पर्टिकुलर क्लाउड का मतलब क्या होगा। सो देखिए अभी आपकी स्क्रीन पे आपको अलग अलग चीजें देखिए। देखिए पहले सबसे पहले क्यूमुलो निम्बस, तो क्यूमुलो निम्बस हमने क्या बोला था, एक पफ, ठीक है। तो निम्बस का मतलब क्या हुआ, रेन बियरिंग। क्यूमुलो मतलब पफ, मींस कोई एक ऐसा क्लाउड है जो पक्का रेन करेगा, और क्यूमुलो मतलब वो एक कॉटन पफ की साइज में। देन ऑल्टो क्यूमुलस, ऑल्टो मतलब मिड, मींस मिड में है, मीडियम हाइट पे वो है, और क्यूमुलस मतलब वो उसकी शेप बता रहा है जो फिर से एक कॉटन पफ की तरह है। ऑल्टो स्ट्रेटस, ऑल्टो मतलब मिड, क्योंकि हमने क्या पढ़ा था, ऑल्टो का मतलब मिडल क्लाउड, स्ट्रेटस मतलब वो उसकी शेप बता रहा है कि वो लेयर्स के टाइप में आपको मिलेगा। सिमिलरली अगर हम ऊपर आएंगे तो सिरोस, हमने क्या पढ़ा था, साइरस, साइरस का मतलब पढ़ा था सिर के ऊपर। अगर आपको बोला जाएगा साइरोस्ट्रेटस, इसका मतलब है साइरो मतलब हाई और स्ट्रेटस मतलब उसकी शेप। साइरो मतलब उसका हाई क्लाउड्स है और स्ट्रेटस मतलब वो कौन सी शेप में है, हमारी शीट्स की शेप में या लेयर्स की शेप में। सिमिलरली अगर सिरो क्यूमुलस लिखा गया है तो सिरो का मतलब फिर से हाई क्लाउड और क्यूमुलस का मतलब क्या हुआ, हमारे कॉटन पफ की साइज में। तो देखिए दो चीजें आपको ध्यान होनी चाहिए। जब हमने हाई का मतलब क्या पढ़ा था, देखिए पिछली स्लाइड हम एक बार फिर देखते हैं, सिरस मीन्स हाई, तो सिरस तो साइरो क्यूमुलस हाई क्लाउड, ये देखिए, ठीक है, then cirrostratus and then cirrus. Same mid cloud हमने क्या पढ़ा था, ऑल्टो, तो ऑल्टो क्यूमुलस ऑल्टो स्ट्रेटस। उसके बाद हमने पढ़ा था लो, मैंने आपको कहा था कि लो के लिए एज पर्टिकुलर कोई हमारे पास टर्म नहीं है, तो उसके लिए हम नॉर्मल क्या पढ़ते हैं, क्यूमुलस, स्ट्रेटो क्यूमुलस या स्ट्रेटस, एंड एक मिड में एक और आता है दैट इज निम्बो स्ट्रेटस। और निम्बो में मैंने आपको क्या बताया था कि वो होते हैं हमारे रेन बियरिंग। तो देखो अगर आपको ये पिक्चर भी ध्यान में रहती है तो क्यूमुलो निम्बस, जब क्यूमुलो निम्बस आया तो निम्बस के साथ हमने रेन देखी, जब हमें निम्बो स्ट्रेटस आया तो फिर से निम्बस, और इसमें क्या है हमारी रेन। तो ये था एक बेसिक आइडिया पूरा का पूरा क्लाउड्स को लेके। देखिए ये है हमारे अलग अलग टाइप, जैसे देखिए सिरस।
ये हाइट पे है। सीरो क्यूमुलस तो साइरो हाइट, क्यूमुलस मतलब एक कॉटन का पफ, ऑल्टो क्यूमुलस मिड में होगा, लेकिन क्यूमुलस का मतलब क्या है, कॉटन, एक रुइंग के उसके तरह। स्ट्रेटस मींस लेयर, तो देखो एक शीट या एक लेयर बनी हुई है। देन अगेन क्यूमुलोनिम्बस, क्यूमुलो मतलब एक कॉटन का वो, लेकिन निम्बस मतलब क्या हुआ हमारा, रेन बियरिंग। तो अब पढ़ते हैं थोड़ा सा डिटेल। तो based on the height altitude clouds are classified into three. हमने क्या पढ़ा, हाई क्लाउड्स, मिडिल क्लाउड्स और लो क्लाउड्स। हाई क्लाउड्स में हम क्या पढ़ेंगे, साइरस। मिडिल क्लाउड्स में हम पढ़ेंगे ऑल्टो, एंड लो क्लाउड्स में हमने बोला एज सच हमारे पास कोई भी टर्मिनोलॉजी डिफाइंड नहीं है। देन हाई क्लाउड्स में देखो जो हमने पीछे पढ़ा, cirro, cirrostratus, cirrocumulus, altostratus, altocumulus. Low clouds में स्ट्रेटोक्यूमुलस, स्ट्रेटस एंड निम्बोस्ट्रेटस। देखिए हम आगे पढ़ेंगे। सो, सबसे पहला जो है हमारे पास हाई ऑल्टीट्यूड क्लाउड, साइरो जिनको बोलते हैं या हम जिनको साइरस बोलते हैं, मीन सिर के ऊपर, तो इनको क्या बोला, अबव अबाउट 20,000 फीट के ऊपर होते हैं। अब इसमें एक चीज मेंशन की है, देखिए the cloud primarily are compose of ice crystals. Ice crystals basically क्यों बोला गया, बिकॉज एक लेवल तक, एक लेयर तक, एक पर्टिकुलर हाइट तक वाटर रहेगा, उसके ऊपर वो क्या बन जाएगा, जैसे टेम्परेचर बहुत ज्यादा डाउन हो जाएगा तो वही पर्टिकुलर वाटर हमारा किसमें चेंज होता है, हमारे आइस क्रिस्टल्स में। देन अब देखिए सबसे पहले हमारे पास स्क्रीन पे साइरस क्लाउड्स, ये साइड में आपको पिक्चर भी दिख रही है, ठीक है। So it is a detached clouds in the form of white delicate filaments, ठीक है। उसके बाद फाइबरस में है एंड सिल्की शीन अपीयरेंस है इनकी। तो आपको किसी भी क्लाउड की आपको पर्टिकुलर, अ, उनकी शेप जरूर याद रखनी है। तो साइरस के साथ आपको एक चीज तो पता लग गया कि ये कौन सा क्लाउड की बात कर रहे हैं आप, हाई, ठीक है। तो ये किसमें है, हमारे हेयर लाइक में या सिल्की स्क्रीन में बिफोर सनराइज, जैसे आप नॉर्मली भी सनराइज और सनसेट के आगे पीछे भी हम इन पर्टिकुलर क्लाउड्स को देखते हैं जो नॉर्मली हमें स्काई में अवेलेबल है। इनके साथ कोई भी बारिश या वैसा कुछ भी रिलेटेड नहीं है। नेक्स्ट इज साइरोस्ट्रेटस। अगर मैं आपसे पूछूं, अभी तक आपको क्लिक होना चाहिए कि साइरोस्ट्रेटस मतलब हाई, स्ट्रेटस मतलब एक लेयर के फॉर्म में क्लाउड, ठीक है, हाई तो है लेकिन लेयर के फॉर्म में। So they are high, very thin, comprises of a uniform layer and are composed of ice crystals. Ice crystals क्यों? वंस अगेन एक पर्टिकुलर हाइट पे वो हैं तो इसलिए वहां पे आइस क्रिस्टल्स आएगा। साइरोक्यूमुलस, साइरो अगेन से हाई और क्यूमुलस का मतलब एक पफ के शेप में, ठीक है। कॉटन, जब भी आपको क्यूमुलस दिख जाए तो आपको रुई याद रखनी है कि रुई का जो एक पफ होता है वो कैसा होता है। So they are small rounded puffs shaped clouds that usually appear in long rows high in the sky and are usually white, ठीक है। तो देखिए जो आपको ये वाला है दिस इज आर हमारा कौन सा, साइरोस्ट्रेटस, और जो ये पफ छोटे छोटे रुई की तरह आपको दिख रहा है दैट इज आर साइरोक्यूमुलस। तो क्या देखा हमने, जब हमारे पास हाई क्लाउड्स की बात आई तो आपको साइरो पक्का आएगा और उसके आगे का जो टर्म है वो डिफाइन करेगा हमारा क्या, सिर्फ और सिर्फ उसकी शेप्स। तो हाई क्लाउड्स में हमने रेन बियरिंग में अभी तक कोई भी क्लाउड नहीं देखा। Now next is middle altitude. तो मिडल ऑल्टीट्यूड में हमने क्या देखा, जहां पे भी प्रीफिक्स हमारी ऑल्टो लग जाएगी। ऑल्टो का मतलब ये पर्टिकुलर क्लाउड हमारा कहाँ है? मिडल हाइट पे। और मिडल हाइट क्या है? मतलब बीस हज़ार फीट के नीचे। तो कहाँ होगा? 6500 और 20,000 फीट के बीच में जो क्लाउड्स बनेंगे वो होंगे हमारे alto clouds, means middle altitudes clouds. 20,000 feet के जो ऊपर थे वो थे हमारे कौन से? साइरस क्लाउड्स। इसमें भी क्या होगा? अब इसकी भी एक पर्टिकुलर हाइट है तो इसमें क्या होगा? वाटर ड्रॉपलेट्स भी होंगी और आइस क्रिस्टल्स भी होंगे। It will be the combination of two, दोनों थोड़ा थोड़ा होगा, ठीक है। तो पहले कौन सा? ऑल्टो स्ट्रेटस। स्ट्रेटस मींस फिर से एक हमारी sheet, alto means mid. So these clouds are in the form of a continuous sheets. अब देखिए आप एक लेयर के नीचे आ चुके हैं। अब हम थोड़ा थोड़ा इसमें हम थोड़ा स्टॉर्म्स, रेन, अब ये सब शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो कंटिन्यूस शीट और वेल, ग्रे और blue grey in colour, they are compose of ice crystals and water droplets, हमने देख लिया। It in its thinner areas the sun can still be visible as around them does means sun. अब कभी-कभी देखना जब बारिश होती है उससे पहले जो हमारे कुछ क्लाउड्स उसमें थोड़ा थोड़ा आपको सूरज दिखता भी है, सनलाइट आती भी है, लेकिन क्या होता है कि प्रॉपर अंधेरा नहीं करते हैं, वो ग्रे कलर के भी होते हैं, बट धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा हमें सनलाइट उसमें से अपीयर होती है। These clouds may often form ahead of storms with continuous rain और स्नो। मींस जब आपकी रेन आने वाली हो या कुछ स्टॉर्म्स आने वाले हो उससे पहले वो हल्के ग्रे कलर जो आपने आसपास अपने देखे भी होंगे, आपने नोटिस भी होगा, एक होता है बहुत घने काले बादल आते हैं जो एकदम से अंधेरा कर देते हैं, उनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। बट जो नॉर्मल रेन से पहले जो हल्के बादल बनते हैं, जो हल्के ग्रे कलर के होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं? Alto stratus. Similarly next is alto cumulus, they are greyish. अब क्यूमुलस क्या हुआ? फिर से हमारी रुई का puff. Sheet cloud characterized by globular masses और रोल्स इन लेयर्स। ग्लोबुलर मासेस का मतलब भी क्या हुआ? वही, तो जैसे आपको पिक्चर में देखो तो देखो ये रुई की तरह ही लग रहा है आपको बिल्कुल, ठीक है। लेयर्स और patches, the individual elements being larger and darker than those of cirrocumulus and smaller than of stratocumulus. Means cirrocumulus जो हमने पढ़ा था उससे ये क्या होते हैं, थोड़े से बड़े, लेकिन स्मॉलर किससे होते हैं? स्ट्रेटोक्यूमुलस। स्ट्रेटोक्यूमुलस हम आगे बढ़ेंगे तो अगर आपको ऑल्टोक्यूमुलस पूछा जाएगा तो ऑल्टोक्यूमुलस का मतलब क्या है? मिडिल लेवल पे है और इसका जो क्या है ग्लोबुलर मासेस, मतलब जो रुई के पफ की तरह जो सेम शेप है। तो आपको पूरा का पूरा आपको एक वर्ड से आपको समझ आना चाहिए। अगर आपको स्टार्टिंग के पाँच टर्मिनोलॉजीज याद है तो उस बेसिस पे आपको पता होना चाहिए। Now next is the low altitude clouds. Low में हमने क्या बोला कि ऐसा कोई प्रीफिक्स नहीं है, तो डिराइव क्या है? स्ट्रेटो। स्ट्रेटो का मतलब अभी तक आपको पता है, it is something called layers. Cumulo means एक हीप, ठीक है, या फिर cotton puffs. Done. So low clouds occur below 6500 feet. Top high clouds हमने किस पे देखा था कि 20,000 फीट के ऊपर। उसके बाद मिडल हमने देखा था 6500 टू 20,000। अब 6500 फीट के जो नीचे होंगे They will be called low altitude clouds. Consist of क्या, इसमें तो प्रॉपर सिर्फ और सिर्फ लिक्विड वाटर ड्रॉपलेट्स आएगी, इवन सुपर कूल ड्रॉपलेट्स आ सकते हैं, लेकिन आइस क्रिस्टल्स इसमें नहीं होंगे बिकॉज अब हमारी हाइट नीचे आ चुकी है तो टेम्परेचर उतना ज्यादा डाउन नहीं होगा। अब इसमें जो टाइम होगी तो उसमें देखें the two main types of cloud include stratus. अगर हम हॉरिजॉन्टली देखेंगे लो में तो इट विल बी, uh, स्ट्रेटस, और अगर हम वर्टिकली हाइट में देखेंगे that will be our cumulus. वैसे भी अगर आप थोड़ा सा सोचिए तो हमने स्ट्रेटस में क्या पढ़ा था कि it will be sheet like. Sheet like तो शीट कैसे स्प्रेड होगी हमारी हॉरिजॉन्टली। अब जब हमने और क्यूमुलस हमने क्या बोला था, एक हीप है, ठीक है। जब क्यूमुलस की बात आती है तो एक चीज और ध्यान रखिए, एक second, we will clear this particular slide. हाँ, जब बात आएगी हमारे पास क्यूमुलस की भी तो ये ध्यान रखिएगा कि एक फ्लैट उस पे और एक ऐसा हीप, किसी चीज का ढेर, ठीक है। तो उस टाइप का अगर कुछ क्लाउड होगा then it will be called a cumulus cloud. Done. So stratocumulus, अब दिमाग लगाइए, स्ट्रेटोक्यूमुलस से हमने क्या पढ़ा कि लेयर भी है, तो ग्रे और व्हाइटिश पैच, शीट और layered cloud which almost always have a dark tessellations, honeycomb appearance, rounded masses और रोल्स मींस दो चीजें, लेयर्स भी है और हीप भी है। सो सी लेयर देखिए, ये देखिए एंड हीप, ठीक है। तो स्ट्रेटोक्यूमुलस का मतलब क्या हुआ, लेयर भी है, पैचेस भी हैं और एक हनीकॉम्ब अपीयरेंस दे रहा है, मतलब एक उसका हीप भी है, मास भी है, रोल भी है। So these will be our low height clouds. Next is our stratus. Stratus आप बिल्कुल समझिए कि एक हमारी प्लेन शीट है या हमारी लेयर्स हैं। A generally grey cloud layer with the uniform base which may if thick enough produce drizzle, ice prism और स्नो ग्रेन्स। मींस जब ऐसे नॉर्मल ग्रे बादल आएंगे तो उसमें क्या होगा हमारा, कभी कभी ड्रिजल, ड्रिजल का मतलब होता है हल्की बारिश, जो फवार जिसको हम बोलते हैं, जो हल्की बारिश होती है उसको हम क्या बोलते हैं, that is called drizzle. Next is nimbostratus. So these are the clouds. कभी आपसे डायरेक्ट अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि which are the clouds which are named as rain clouds, so they are nimbostratus. जो आप अपने आसपास जब क्लाउड्स देखते हैं, जब बहुत ज्यादा घने काले बादल होते हैं, they are are nimbostratus. Nimbus का हमने आपको मतलब भी बताया था, निम्बस का मतलब क्या हुआ, rain bearing clouds. So they are known as rain clouds and they are dark, thick and accompanied by light to moderately falling precipitation. What do you mean by precipitation? Are rainfall. तो देखिए पिक्चर में जो आप ये पर्टिकुलर पोर्शन देख रहे हैं, it is showing our nimbostratus clouds. Now next is our cumulus clouds. Cumulus again से हीप. देखिए अगर आप क्यूमुलस देखें, सो दिस इज एक कॉटन का वो एक heap, this one puff. So detached, generally dense clouds and with sharp outlines that develop vertically in the form of rising mounds, domes. What is domes? Domes का भी हमें पता है कि यही शेप होता है। Towers with bulging upper parts often resembling as a cauliflower. Cauliflower आप सबको पता है, हमारी सब्जी है फूल गोभी को हम कॉलीफ्लावर बोलते हैं। तो उसी पर्टिकुलर शेप में ये देखिए, तो इस शेप में जो हमारे बादल होंगे they will be our cumulus clouds. And next is our cumulonimbus. फिर से आया हमारा पास एक word that is nimbus, means ये भी कहीं ना कहीं हमें रेन देंगे, बिकॉज निम्बस जहां पे भी आएगा means rain bearing clouds. So they are dense towering vertical cloud, its top acquiring an anvil shape और vast plume. Anvil shape का मतलब, ये vast plume का shape का मतलब क्या हो, दिस पर्टिकुलर शेप। हमने मैग्मा प्लूम्स भी पढ़ा है, आपने मैग्मा प्लूम्स के बारे में जाना तो जब यहाँ पे ये इस टाइप की शेप आती है दिस वन, तो that is called a plume shape, ठीक है। सो इट इज एसोसिएट, अब निम्बस है तो क्या होगा, thunderstorms, atmospheric instability, forming from water vapour carried by powerful upward air current. जब भी निम्बस आएगा इट मींस रेन, थंडरस्टॉर्म, ये सब चीजें आपको उसके साथ आएंगे। So that's it about the all types of cloud. अगर हम एक क्विक रिवीजन करें तो हमने क्या देखा कि जब आएगा सिरस, सिरस का मतलब क्या हुआ, हाई। देन स्ट्रेटस, स्ट्रेटस मतलब हमारा layer. Mid means alto, alto का मीन्स क्या हुआ हमारा मिड, ठीक है। And then whenever it will come to be the cumulus, it means a heap या एक नॉर्मल कॉटन बॉल की तरह उस तरह के जो क्लाउड्स होंगे that will be our, uh, type of cloud. तो सिर्फ उन दो नाम को मिला के एक हाइट को लेके, हाइट की बारी कब आएगी, जब हम साइरस और ऑल्टो को जोड़ेंगे तो वो डिफाइन करेगा कि पर्टिकुलर क्लाउड की हाइट क्या है। और आगे जब हम स्ट्रेटस या क्यूमुलस या निम्बस लगा देंगे तो उससे क्या हमें पता लगेगा, हमारी shape of the cloud. So that's all about the type of the clouds, इनकी शेप एंड इनकी हाइट। ऐसे और लेक्चर्स के लिए आप, अ, फॉलो कीजिए हमारा channel Rashtra Seva channel. That's all for it. Thank you so much. Hope you like this.